Everyone, good morning and welcome back to my channel. तो जी बुधवार का दिन है और सुबह के करीब साढ़े सात बजे का टाइम है और आज जो है ना बच्चे स्कूल नहीं गए हैं क्योंकि थर्सडे से जो है उनके एग्ज़ाम्स हैं। तो आज जो है वो अपने एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे। तो अभी ऐसा ही होगा, जब तक एग्ज़ाम चलेंगे ना तो एक दिन एग्ज़ाम एक दिन छुट्टी होगी। तो बस इधर जो है मैं किचन में आई हूँ क्योंकि मुझे फटाफट से बच्चों के लिए मिल्क गर्म करना है क्योंकि आज जो है उनका ट्यूशन थोड़ा सा जल्दी जाना है उन्हें, क्योंकि अब जैसे जैसे उनके एग्ज़ाम्स होंगे ना तब उनका ट्यूशन का टाइम भी जो है ना वो चेंज हो जाता है। तो बस इधर जो है दूध मैंने निकाल लिया है फ्रिज से और इस बार मैं मलाई ना थोड़ा बड़े वाले बर्तन में इकट्ठा कर रही हूँ ताकि अच्छे से जो है घी थोड़ा सा ज़्यादा बन जाए। जो टेस्ट घर के घी में होता है ना वो फिर बाहर वाले घी में नहीं होता है। तो इधर जो है ना थोड़ा सा जो मिल्क था वो एक दिन पहले का था जिसकी मैंने दही जमा ली है और मैं इसी तरीके से जो दूध पुराना होता है ना उसकी दही जमा लेती हूँ। और यहाँ पर दोनों बच्चों के लिए मिल्क गर्म हो चुका है, दोनों बच्चे उठ गए हैं और दूध वगैरह पी के जो है ना वो अपना ट्यूशन चले जाएंगे और नाश्ता वगैरह फिर मैं बाद में ही बनाऊंगी क्योंकि जब तक वो ट्यूशन से आएंगे तब तक नाश्ते का टाइम भी हो जाएगा। तो यहाँ पर दोनों बच्चों को मिल्क दे दिया है। उसके बाद जो है अपने लिए मैं चाय चढ़ाऊँगी और एक कप चाय पीऊँगी। उसके बाद जो है मेरे घर के और काम होंगे। बाकी आज मौसम अच्छा हो रहा है, वैसे धूप छाँव का मौसम है, लेकिन ये है कि लग रहा है कि बारिश हो ही जाएगी दिन तक, क्योंकि जब बादल आ रहे हैं ना तो बहुत काले घने बादल आ रहे हैं। और जब ऐसा मौसम होता है ना थोड़ी सी आस रहती है कि चलो बारिश हो जाए तो मन को थोड़ी सी तसल्ली रहती है। तो यहाँ पर जो है चाय बन चुकी है। अच्छा, बच्चों के पापा जो है घर पे नहीं हैं, वो चले गए हैं हरिद्वार, तो वो अभी एक दो दिन में आएंगे। तो घर पे हम तीन ही थे, तो बस मम्मी और बच्चों की मस्ती चल रही थी। आना तो हम लोगों को भी था हरिद्वार, बट वही है बच्चों के एग्ज़ाम शुरू हैं तो मैं नहीं जा पाई। और देखते हैं फिर जैसी छुट्टियां पड़ेगी उसके बाद फिर हम लोग हरिद्वार चले जाएंगे। चाय वगैरह पी के मैंने अपने घर के काम जो है वो स्टार्ट कर दिए हैं, क्योंकि अभी बच्चे ट्यूशन चले जाएंगे तो तब तक मैं अपने पूरे घर के काम निपटाना चाहती हूँ, उसके बाद ताकि मैं फ्री हो जाऊँ। तो वही है, शुरुआत अपना बेड वगैरह ठीक करने से ही होती है। दोनों बच्चे इस टाइम पे नहाने के लिए चले गए थे। यहाँ पर जो है आप लोगों से बात करते करते एक कमेंट का मैं रिप्लाई करना चाहूँगी। उस कमेंट का मैं रिप्लाई इसलिए करना चाहूँगी क्योंकि फ़ेक आईडी से किया गया कमेंट है, मुझे पता है। और उसमें कमेंट में लिखा था कि इसका तो आ, काम है, ख़ानदानी काम है झाड़ू पोछा करना। तो होता है ना, सौ में से कुछ दो तीन परसेंट औरतें ऐसी होती है जिनकी जो दिमाग होता है ना वो घुटनों पे होता है। और ख़ानदानी काम है सफाई करना, तो उसे मैं ये बोलना चाहूँगी कि क्या तुम्हारे घर में सफाई वगैरह कोई करता नहीं है क्या? हमें हमारे माँ बापों ने यही सिखाया, स्पेशली मम्मी ने, कि साफ़ सफाई करना बहुत ज़रूरी होता है, हाइजीन नाम की भी कोई चीज़ होती है।
और घर में सफाई करने को लेके लोगों ने पता नहीं इतना बड़ा इशू क्यों बनाया हुआ है कि लेडीज़ अगर घर में सफाई करती हुई, झाड़ू पोछा करती हुई दिखती है ना तो उन्हें बहुत अजीब तरीके से बोला जाता है कि काम क्या है, झाड़ू पोछा करना। तो यार अगर औरत घर में झाड़ू पोछा नहीं करेगी तो आप ही बताइए क्या वो घर घर रहने लायक होगा? मैं तो बहुत प्राउड से बोलती हूँ कि मेरी मम्मी ने हमें ये सिखाया है, इसीलिए मैं अपने घर को इतने अच्छे से मैनेज कर पा रही हूँ, क्योंकि घर को संभालना, मैनेज करना भी हर किसी के बस की बात नहीं होती, हर किसी लेडी के बस की बात नहीं है घर को संभालना। और कुछ आ, इस तरीके की दो चार होती हैं ना जिनका काम धाम कुछ होता नहीं है, उनको फ्री का फ़ोन मिल जाता है एक, और बस उस फ़ोन को लेके वो पूरा दिन अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालती हैं दूसरे के वीडियोस में जाके। कुछ ऐसी ही लेडीज़ आती हैं और इस तरीके की लेडीज़ को बस यही सिखाना चाहती हूँ कि शायद तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें नहीं सिखाया होगा सफाई से, साफ़ सफाई से रहना, क्योंकि एक जानवर होता है ना, वो भी अपने जिस जगह पे बैठता है ना, वो साफ़ सुथरा करके बैठता है। सिर्फ एक ही जानवर है जिसे गंदगी बहुत ज़्यादा पसंद है। आप समझ सकते हैं मैं किसकी बात कर रही हूँ। और यार घर में साफ़ सफाई को लेके मुझे नहीं पता औरतें ऐसे इतना क्यों कमेंट्स करती हैं। तो जेंट्स लोग करें तो समझ आता है, लेकिन एक औरत होके कोई ऐसे कमेंट करे तो समझ नहीं आता है। और आ, मैंने बहुत सारी लेडीज़ देखी हैं जो बहुत बड़े बड़े प्रोफेशन में हैं, बहुत मतलब बहुत अच्छी अच्छी सी जॉब करती हैं और उसके बाद अपने घर का काम खुद करती हैं, क्योंकि उन्हें खुशी मिलती है। और वो बहुत समझदार लेडीज़ होती है, उन्हें पता है कि हमें अपना घर खुद से कैसे मैनेज करना है। बहुत सारी लेडीज़ मैंने देखी हैं और I hope मुझे भी काफ़ी सारी ऐसी लेडीज़ देखती होंगी जो वर्किंग भी होंगी और वर्क करते करते जो है अपने घरों का काम भी खुद करती होंगी। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में वो लेडीज़ ज़रूर अपना कमेंट छोड़ के जाएं और बताएं कि आप लोग क्या काम करते हैं और उसके बाद भी जो है आप लोगों को घर का काम करना, अपने घर को खुद से सजाना संवारना अच्छा लगता है, ताकि ये जो दो चार औरतें आती है ना, घटिया दिमाग वाली, गंदी दिमाग वाली, गंदी सोच वाली, स्पेशली गंदगी में रहने वाली, तो वही औरतें इस तरीके की बातें कर सकती हैं। और जहाँ तक आई ख़ानदान की बात, तो आ, सही बात है, हर कोई जो है अपने मम्मी पापा को ही देख के सीखता है सारी चीज़ें, अपने ख़ानदान से ही आती है, वो सच बात है। हमारे ख़ानदान ने हमें अच्छी बातें सिखाई हैं, हमें चीज़ें सिखाई हैं, ये ख़ानदान के संस्कार होते हैं जो उन्होंने हमें सिखाया है। शायद तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें ये सारी चीज़ें सिखाई नहीं है, इसीलिए ये इस टाइप के जो कमेंट्स हैं तुम करने आती हो। और मैं तो सच बोलती हूँ कि मैं खुद ये काम करती हूँ और मैं अपने दोनों बच्चों को भी सिखा रही हूँ धीरे धीरे ये सारी चीज़ें करना। मतलब हफ्ते में एक दिन ऐसा ज़रूर होता है जिस दिन मैं अपने दोनों बच्चों से मतलब झाड़ू भी लगवाती हूँ, डस्टिंग भी करवाती हूँ, वो डे ज़रूर होता है। हालांकि मैं सोशल मीडिया पे ये सारी चीज़ें नहीं दिखाती हूँ, लेकिन मैं पर्सनली उन दोनों को सिखाना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे ये सीखें, ताकि आ, कल को जो है ना अगर उन्हें अकेले भी रहना पड़े तो वो आराम से रहें अकेले और उन्हें सारा काम करना आए और वो भी प्राउड से बोल सके कि हाँ हमारी माँ ने हमें ये सारी चीज़ें पहले ही सिखाई थी, इसीलिए हमें किसी भी चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और हाउस वाइफ होना एक बहुत ज़्यादा प्राउड वाली बात होती है।
उन औरतों को मैं बोलना चाहूँगी जो ये खुद घर का काम नहीं करती हैं। और मुझे पता है कि ये एक दो औरतें वही होती है जिनके पास पूरे दिन भर कोई काम धंधा नहीं होता है। मतलब उनके पास ना तो घर का ही काम है, ना वो जॉब ही कर रही है, कुछ नहीं कर रही है, वो सिर्फ फ़ोन लेके बैठी रहती है। उनके पास इसके अलावा और कोई तीसरा काम होता ही नहीं है। और मेरी नज़रों में ना इस टाइप की औरतें कभी अपनी ज़िंदगी में कुछ कर ही नहीं सकती है और ना ही कभी आगे बढ़ सकती है, क्योंकि जो दूसरों के लिए ऐसी सोच रखती हैं ना, वो खुद से कभी कुछ भी नहीं कर सकती हैं। तो प्लीज़ जो मैंने आपको बोला है ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स ज़रूर छोड़ के जाइएगा और बताइएगा कि जो कोई वर्किंग है वो भी बताना, जो वर्किंग नहीं है, जो अच्छे से अपने घर को संभाल रही हैं, नॉर्मल हाउस वाइफ्स हैं मेरी तरफ, तो वो भी प्लीज़ ज़रूर बताना कि आप कितने अच्छे ढंग से अपने घर को मैनेज कर रही हो। तो ये तो हो गई कमेंट्स की बात। इधर जो है मैंने पूजा वगैरह कर ली है, अपने घर की सारी क्लीनिंग कर ली है और अब मैं जो है नाश्ता बनाने के लिए आई हूँ। और अभी जो है ना नाश्ता जो बन रहा है ना, वो नाश्ता बन रहा है जो वंशिका को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और इस टाइम पे ना मेरे पास कोई और ऑप्शन भी नहीं था। मतलब मैं ये सोच रही थी पहले तो कि हम लोग ब्रेड वगैरह खा लेते हैं, फिर मैंने सोचा मैं पास्ता बना देती हूँ, वेदांश को तो पसंद है ही, लेकिन वंशिका का मुंह मुझे पता है बन जाएगा जैसे ही वो आने वाली है, बट फिर भी मैंने बना ही दिया। तो यहाँ पर जो है मैंने सारे मसाले जो है ना पीस लिए थे और पास्ते को जो है मैंने प्रेशर कुकर में बॉईल किया है। अच्छा, इस पे भी कमेंट्स आएंगे कि कुकर में पास्ता कौन बॉईल करता है। तो पता है कुछ टिप्स और ट्रिक्स होती हैं जिससे आप अपने काम जो है ना वो ईजी कर सकते हैं। तो प्रेशर कुकर में बॉईल करने का जो तरीका है ना, ये आपका बहुत सारा टाइम बचाता है। विद को करना ये है कि कुकर में पास्ता और पानी ऐड करना है, हल्का सा ऑयल भी उसमें ऐड करना है। और जैसे ही कुकर में प्रेशर बनने लगे, मतलब आपको लगे कि सीटी आने ही वाली है, उसी टाइम पे गैस बंद कर देना है। और बस एक दो सेकंड के लिए उसको बंद रखें, उसके बाद जो है ना ढक्कन ओपन कर दें, पूरा प्रेशर निकाल दें। और आप देखना पास्ता कितने अच्छे से बॉईल हो जाता है। नॉर्मली क्या होता है ना, खुले बर्तन में जब हम पास्ता बॉईल करते हैं ना तो हमें टाइम लगता है और हमें ना बार बार उसको चेक करना पड़ता है और वो वाला पानी उबल के गिरता भी है गैस पे। लेकिन इस तरीके से आप बॉईल करेंगे ना तो पास्ता बहुत अच्छे से बॉईल हो जाएगा। बट आपको बस यही चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको सीटी नहीं लगवानी है बिल्कुल कुकर में, क्योंकि अगर आपने सीटी लगवा दी तो फिर पास्ता बिल्कुल बेकार हो जाएगा। तो बस इधर जो है नाश्ता बन के रेडी था और इतनी देर में जो है बच्चे भी आ चुके हैं ट्यूशन से। अच्छा, इधर बहुत खुश था आज वेदांश की मैम बड़ी खुश थी मम्मा मुझसे, तो वही बता रहा था मैम ने स्टार बनाया हुआ था उसके हैंड में। और वंशिका भी बहुत खुश थी कि आज मैंने भी जो है सारी चीज़ें अच्छे से की है, अच्छे से कल के एग्ज़ाम्स की तैयारी कर ली है। बट जैसे ही उसको पता लगा कि पास्ता बना है तो उसका मतलब वही जो मैं आ, सोच रही थी वही हुआ। उसने बहुत ज़्यादा नखरे दिखाए, बड़ी मुश्किल में उसने थोड़ा सा पास्ता खाया, बट वही है कि चलो खा लिया। तो बस यहाँ पर मैंने तीनों के लिए जो है प्लेट लगा दी थी, लेकिन बच्चे तो बच्चे मानते कहाँ हैं। एक तो आज जल्दी ट्यूशन हो गया, ऊपर से फिर पूरा दिन घर पे ही है, तो टीवी देखने लग गए थे, तो वो अपना टीवी देखते हुए नाश्ता कर रहे हैं और मैं अपना फ़ोन देखते हुए।
बस यहाँ पर जो है हमारा नाश्ता वगैरह सारा हो चुका है और वेदांश फ्रिज में पानी ढूंढ रहा था, लेकिन एक भी बॉटल फ्रिज में नहीं रखी हुई है पानी की, क्योंकि क्या करते हैं ना, पूरी बॉटल्स बाहर रख देते हैं, पानी पीते हैं एक बॉटल से फिर बाहर रख देते हैं। तो फिर अभी थोड़ी बहुत देर में इन दोनों की ही ड्यूटी में लगाने वाली हूँ, वंशिका वेदांश की पानी की बॉटल्स फिल करके और उनको जो है फ्रिज में लगाने की ड्यूटी दोनों की ही होगी। लेकिन पता है क्या होता है, उससे पहले मुझे ना ये जो एरिया है मेरा बर्तनों वाला, ये मुझे क्लीन करना होता है, वरना तो वो ये जो हमारा आरओ वाला नल है ना, इसको तो, मतलब बाहर ही निकाल देते हैं। एक दिन तो वंशिका ने पूरा तोड़ ही दिया था, जिस पे वो नल लगा है ना, वो पूरा तोड़ दिया था, तो हमने उसको फेविक्विक से चिपकाया हुआ है। अच्छा, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि आरओ तो नहीं दिखता है, आरओ का नल ऊपर लगा है, तो आरओ हमारा अंडर सिंक है, मतलब नीचे लगा हुआ है आरओ, जहाँ पर सिंक होता है ना वहाँ पर आरओ लगा हुआ है। और अंडर सिंक जो आरओ होते हैं वो थोड़े से अलग होते हैं नॉर्मली आरओ आरओ से, थोड़े से कॉस्टली तो होते हैं, बट ये है कि ठीक लगता है मुझे। आजकल इसी तरीके से चलता है अंडर सिंक आरओ। आप लोग भी लगाना चाहें तो इजीली लगा सकते हैं, थोड़ा सा सिंक के नीचे स्पेस होना ज़रूरी होता है उसके लिए। तो बस इधर जो है सारे बर्तन भी वॉश हो चुके हैं और अभी मैं कपड़े भी लगाऊंगी। अच्छा, कपड़ों के लिए भी कमेंट्स आए थे कि रोज़ के रोज़ आपके इतने सारे कपड़े कहाँ से होते हैं, आप चार बंदे हो, हम बेशक चार लोग हैं, लेकिन इन कपड़े हमारे बहुत सारे इसलिए होते हैं कि देखिए सबसे पहले तो सुबह बच्चे नहा धो के जाते हैं, तो उसके जो पहले दिन के कपड़े होते हैं बच्चों के, वो कपड़े होते हैं, उसके बाद हस्बैंड के कपड़े होते हैं, उसके बाद मेरे कपड़े होते हैं, ठीक है। और फिर जब बच्चे स्कूल से आ जाते हैं तो फिर बच्चों के वो वाले कपड़े होते हैं। और बच्चे स्कूल से आने के बाद क्या करते हैं ना कि जो कपड़े वो पूरा दिन पहन के रखते हैं वो फिर नाइट में वो कपड़े नहीं पहनते, वो चेंज कर लेते हैं उनको। अगर उन्हें ज़रा सी भी गर्मी लगेगी ना तो वो उन कपड़ों को चेंज कर लेंगे। तो बच्चों के साथ ऐसा ही होता है, आप डेली मशीन लगा लीजिए, आपके कपड़े कभी ख़त्म नहीं होंगे। और कपड़े और बर्तन ऐसी चीज़ है जो कभी ख़त्म ही नहीं हो सकते, आप धोते जाइए धोते जाइए, वो खुद से होते जाएंगे होते जाएंगे। तो कपड़ों और बर्तनों की कोई लिमिट नहीं होती है। और अभी तो सिर्फ गर्मियां हैं तो ये हाल है, आगे जब सर्दियां आती है तब तो आप लोगों को पता ही है कि क्या होता है, फिर तो मतलब इसके भी डबल कपड़े हो जाते हैं, क्योंकि स्वेटर्स वगैरह होते हैं तो बहुत ही ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं। और स्पेशली धूप फिर कम आती है तो वो कपड़े एक दिन में सूखते ही नहीं है। तो अब जो कपड़े एक दिन में नहीं सूखेंगे नेक्स्ट डे भी आप उनको डाल के ही रखोगे, है ना, और फिर नेक्स्ट डे दूसरे बार के कपड़े भी हो जाएंगे। तो इस तरीके से कपड़े तो मतलब होते ही रहते हैं। तो बस इधर जो है कपड़े जैसे कि एक बार के तो मैं ले गई हूँ अंदर, और ये दूसरा लॉट जो मैंने लगाया था ये भी धुल चुका था, तो बस यहाँ पर जो है इनको डाल देते स्टैंड में। बाकी मौसम देखिए आप, ये देखिए कितना सुंदर मौसम हो गया अचानक से ना, मतलब सुबह से तो बादल लग ही रहे थे और ये अचानक से मौसम हुआ है। बस अब तो विश कर रही हूँ कि बारिश आ जाए।
सारे कपड़े मैंने फ़ोल्ड कर दिए थे, लेकिन दो चार कपड़े ना वंशिका और वेदांश के छोटे छोटे से कपड़े तो उनको प्रेस करना था तो मैंने ये बाहर नहीं दिए प्रेस के लिए क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही छोटे कपड़े तो मैंने सोचा इनको मैं खुद ही प्रेस कर लेती हूँ और ज़्यादा थे भी नहीं, चार ही कपड़े थे मतलब तीन टी शर्ट थी और एक जो था ना, एक ट्राउज़र था वेदांश का। तो बस इधर जो है सारे कपड़ों में मैं करूँगी प्रेस। तो इस तरीके से अगर कम कम कपड़ों में कर लेते तो बर्डन नहीं पड़ता है, लेकिन अगर इन्हीं कपड़ों को मैं इकट्ठा करके रख दूँगी ना, चाहे वो बच्चों के ही क्यों ना हो, और मैं सोचूँगी कि नहीं यार मैं बाद में प्रेस करूँगी, फिर वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ना, फिर खुद ही मन नहीं करता है प्रेस करने का। तो अभी मैं फ्री ही थी, मैंने सोचा अभी कुछ काम वैसे है भी नहीं, तो बस इनको भी प्रेस करके मैं रख ही दूँगी, तो मेरा एक काम जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पर प्रेस हो गई है और इन कपड़ों को भी रख देते हैं इनकी जगह पे। उसके बाद बच्चों के फ्रूट का टाइम हो गया था, तो स्कूल रहते तो ये वाली टेंशन नहीं रहती क्योंकि मॉर्निंग में ही सारी चीज़ें दे देती हूँ, लेकिन घर पे रहते तो ध्यान रखना पड़ता है हर चीज़ों का। तो बस यहाँ पर दोनों को बनाना दे दिया है और इसी टाइम पे मेरा हो गया है पानी पीने का टाइम, मुझे प्यास लगने लगी थी। तो बस अभी मैं बैठ जाऊँगी अपनी बॉटल लेके, आधा घंटा लगेगा मुझे इस पानी को पीने में, धीरे धीरे से पानी पीती रहूँगी। और इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का भी एंड करूँगी। तो ये था मेरा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।